नमस्कार, मैं सास बहू रसोई में आपका स्वागत करती हूँ। मैं हूँ मयूरी और मेरे साथ है मेरे मम्मी जी मिसेस चैनाबिन। तो आज हम बनाने वाले हैं sitafal ki rabdi with a healthy twist. तो सबसे पहले हम पैन में थोड़ा सा अराउंड एक बड़ी चम्मच जितना पानी ऐड कर देंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे दूध। ये मैंने सब पहले 500 ml of milk इसमें ऐड किया, उसके बाद मैंने इसमें 250 ml milk add किया। टोटल मैंने जो है साढ़े सात सौ एम एल इसमें मिल्क ऐड कर दिया। तो ये एक साइड पर जो है हमें दूध को उबालने रख देना है। अब मैंने जो है sitafal ले लिए हैं। एक मेरे पास जो है थोड़ा बड़ी साइज़ का sitafal है और बाकी दो जो है वो थोड़े छोटी साइज़ के हैं। तो हम जो है sitafal का पल्प निकाल देंगे। तो इस तरह इस तरह से हम हाथ से ही तोड़ देंगे और एक चम्मच की मदद से हम इसका पल्प निकाल लेंगे। एक बाउल में इसका हम पल्प निकाल लेंगे। उसके अंदर से हम सीड्स को जो है सेपरेट कर लेंगे पल्प निकालने के बाद। साइड में हमें दूध को भी देखते रहना है। तो इस तरह से हमने जो पल्प है sitafal का वो रख दिया अलग से। तो ये दूध को भी जो है हमें स्टर करते रहना है ताकि ये जो बॉटम में जो है चिपक ना जाए और फ्लेम जो है हमें मीडियम रखनी है। तो हमें इस तरह से जो है स्टर करते रहना है। साइड में भी जो स्क्रेप्स आ जाते हैं उसे हमें स्क्रेप करते जाना है। तो हमने जो sitafal का भी जो पल्प निकाल लिया था उसका आधा पल्प हम जो है मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। तो ये दूध आप देख सकते हो कि ये बॉईल होना स्टार्ट हो गया है और साइड्स पे भी आपको ध्यान रखना है कि ये जैसे ही चिपकता है आपको इसे स्क्रेप कर लेना है, नहीं तो जो है ये काला पड़ने लगेगा, साइड पर से ब्राउनिश हो जाएगा। तो आपको जो है कंटिन्यूस इस पे ध्यान रखना होगा। गैस को ज़्यादा फास्ट नहीं, ज़्यादा स्लो नहीं, मीडियम फ्लेम पे आपको इसे रखना है और कंटिन्यूसली हमें इसे स्टर करते रहना है। ऑलमोस्ट आपने जो मिल्क लिया था उसकी आधी क्वांटिटी होनी चाहिए, तब तब तक जो है आपको मिल्क को उबालना है। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा दूध पसंद है तो आप उसे और थोड़ा सा बॉईल कर सकते हो। तो मैं नॉर्मली बनाती हूँ तभी इसे आधा कर देती हूँ जो क्वांटिटी है। अब मैंने गैस की फ्लेम को स्विच ऑफ कर दिया है। इसमें मैं ऐड करूँगी ज़िंदगी स्टीविया, जो एक नेचुरल स्वीटनर है। इसमें मैंने इसमें जो स्पून आई है ऑलरेडी इसकी मैंने दो चम्मच इसमें ऐड की।
बहुत ही छोट छोटी क्वांटिटीज़ में मैंने ऐड की, बहुत ही कम मात्रा लगती है। ये जो हमने ग्राइंड किया हुआ पल्प है और ये जो हमने ग्राइंड नहीं किया था, तो ये दो अलग करके हमने रख दिए थे पल्प को, वो हम इसके अंदर अभी ऐड कर देंगे। हम इसमें आधा ही पल्प ग्राइंड करेंगे और आधा जो है ग्राइंड नहीं करेंगे, इससे जो है टेक्सचर काफ़ी अच्छा आता है। तो जो हमने ग्राइंड किया था पल्प वो हमने ऐड कर दिया। आप सभी को पता है कि स्टीविया जो है एक नेचुरल स्वीटनर है, एक प्लांट बेस्ड स्वीटनर है। तो इसमें मैंने जो है ज़िंदगी स्टीविया का पाउडर ऐड किया हुआ है। अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हो तो इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी। तो हमने ये पल्प इसमें ऐड कर दिया है। जिनको शुगर की प्रॉब्लम है वो भी एकदम आराम से सारे डेजर्ट्स एंजॉय कर सकते हैं। तो हमें जो है अभी गैस मेरा स्विच ऑफ है जैसे मैंने कहा था, और हमें इसे जो है चिल करना है। आप इसे फ्रिज में रख दीजिए या तो फिर आप इसे सर्विंग बाउल में निकाल ले इस तरह से, राइट। इसे हम सर्विंग बाउल में निकाल दें, गार्निश कर दें और उसके बाद हम इसे चिल करने रख दें। तो हम थोड़े से पिस्ता से इसे गार्निश कर देंगे। तो हमें ज़रूर बताना कि ये कैसा लगा आपको। हमारी sitafal ki rabdi कह दो, आप इसे sitafal की बासुंदी कह दो। तो इसे आप ज़रूर से बनाइए और हमें ट्राई करके बताइए। Thank you so much.